नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर में। तो आज हम काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं हिंदी व्याकरण का, जो कि है समास। अब एग्जाम में चाहे कोई भी परीक्षा हो, एसएससी जीडी हो, हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल हो या अन्य प्रतियोगी परीक्षा हो जिसमें हिंदी व्याकरण आता है, तो उसमें समास का एक क्वेश्चन जरूर आएगा ही आएगा, क्योंकि समास हिंदी व्याकरण के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बच्चे ज़्यादातर इससे घबराते हैं। देखिए, आज मैं आपको इसी वीडियो में पूरा समास करवाने वाला हूं और नेक्स्ट वीडियो में आपको इससे रिलेटेड एमसीक्यूज करवाऊंगा, जिससे कि आपकी समास पर पकड़ काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको समास अच्छी तरह से आ जाएगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूं। सबसे पहले बात करते हैं समास होता क्या है, क्योंकि सबसे पहले आपको पता होना चाहिए उसका अर्थ। सबसे पहले हम समास का अर्थ पढ़ेंगे। देखिए, पहले मैं आपको यहाँ बता देता हूँ, फिर मैं आपको शॉर्ट में इसका अर्थ बता दूंगा। सबसे पहले समास शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है छोटा रूप। अतः जब दो या दो से अधिक शब्द अपने बीच की विभक्तियों का लोप कर जो छोटा रूप बनाते हैं उसे समास कहते हैं। अब सीधी सी बात है, समास का मतलब होता है एक वाक्य को छोटा करके लिख देना, लेकिन ध्यान रहे उसके अर्थ में परिवर्तन ना आए। जो अर्थ उसका पहले था वही अर्थ उसका वाक्य को छोटा करने के बाद भी रहना चाहिए। मतलब छोटा करना, किसी वाक्य को छोटा करना ही समास कहलाता है। अब एक उदाहरण देते हैं, जैसे यहाँ पर एक शब्द था हमारे पास, रसोई के लिए घर। अब जैसे हमारे पास एक शब्द है रसोई के लिए घर, तो इसमें हम इसकी विभक्तियों का लोप कर देंगे, मतलब इस वाक्य को छोटा कर देंगे। तो छोटा करने के बाद इस शब्द का जो रूप आएगा वो आएगा रसोई घर। अब देखिए, क्या अर्थ का परिवर्तन हुआ? नहीं, अर्थ तो हमारा अभी भी वही है और पहले भी वही था, बस नया रूप आया है। पहले इसका मतलब था रसोई के लिए घर, अब रसोई घर, इसका मतलब भी होता है रसोई के लिए घर। अब बात करते हैं समास विग्रह, ये क्या होता है। अब देखिए, समास में होता है विभक्तियों का लोप करना, और समास विग्रह में वही आता है कि आपने कौन सी विभक्तियों का लोप किया है उसे दिखाना। किसी समस्त पद या शब्द, समासिक शब्द को उसके विभिन्न पदों एवं विभक्ति सहित प्रतीक करने की प्रक्रिया को समास विग्रह कहते हैं। पहला एग्जाम्पल लेते हैं जो हमने लिखा था कि रसोई घर, रसोई घर ये हमारे पास समासिक शब्द है। अब पहले इसका कौन सा रूप था, तो पहले इसका रूप था ये, रसोई के लिए घर, तो ये कहलाता है समास विग्रह। जैसे विद्या, विद्या के लिए आलय, माता पिता, माता और पिता। अब बात करते हैं समास के प्रकार की, ये कितने प्रकार के होते हैं। देखिए, वर्तमान में समास हमारे छह प्रकार के होते हैं। पहले समास केवल चार प्रकार के होते थे। अब क्वेश्चन पूछा जाए तो आपने कहना कि अब समास, समास कितने प्रकार के होंगे, इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आपने बोलना छह प्रकार के समास होते हैं, छह, जहां पर जिस ऑप्शन में छह होगा उसे आपने टिक कर लेना है। अब ये आपका मेन टॉपिक है, यहां से ही क्वेश्चन आपके आते हैं कि कौन सा शब्द अव्ययी भाव समास है, कौन सा तत्पुरुष समास है, किस में द्वंद्व समास है, प्रथम पूर्व प्रथम पद प्रधान है या फिर दूसरा पद प्रधान है, ये सब मैं आपको इस क्लास में करवाने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके टाइप की, कितने प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के। कौन कौन से? पहला अव्ययी भाव समास, दूसरा तत्पुरुष समास, तीसरा द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास और कर्मधारय समास। अब आपको मैं एक बात बता दूं, जब ये पहले सिर्फ चार प्रकार के हुआ करते थे तो जो तत्पुरुष है, कर्मधारय को तत्पुरुष में ही माना गया था और द्विगु समास को कर्मधारय में माना गया था, तो इसलिए ये पहले चार थे। फिर तत्पुरुष से बाहर निकलकर आया कर्मधारय और कर्मधारय से निकलकर आया द्विगु समास। अब इनमें एक चीज समान है, वो मैं आपको आगे बता दूंगा कि इसमें कौन सी चीज समान है। सबसे पहले अब इसका हमें डिटेल में मीनिंग पता होना चाहिए कि द्वंद्व समास क्या होता है। अब आपने द्वंद्व समास के बारे में पढ़ना है तो द्वंद्व समास पढ़ेंगे तो सबसे पहले आपने इसमें नोट करने वाली बात है, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, प्रथम पद भी और द्वितीय पद भी इसमें प्रधान होता है। सबसे पहली बात तो आपने ये इंपॉर्टेंट मार्क कर लेनी है, ये आपने इंपॉर्टेंट मार्क कर लेनी है। दूसरी बात, आप पता कैसे लगाओगे कि ये द्वंद्व समास है, इसमें द्वंद्व समास है। अब देखिए जो शब्द दिया होगा वो प्रायः एक दूसरे के विलोम होते हैं, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है कि ये सदैव ऐसा नहीं होता। कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जो एक दूसरे के विलोम नहीं होते, लेकिन वो फिर भी द्वंद्व समास में ही गिने जाते हैं। सबसे पहली बात आपने याद रखनी है कि इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं और इसका पता कैसे लगाएंगे कि ये एक दूसरे के विलोम होते हैं। और तीसरी इसमें पता करने वाली चीज़, इसका विग्रह करने पर, जो हमने देखो विग्रह किया था ना रसोई घर का, वैसे विग्रह करने पर इसके बीच में और, अथवा, या का प्रयोग होता है। इन तीन शब्दों का प्रयोग होता है इसके बीच में। तो चलिए एग्जाम्पल में आपको समझा देते हैं। देखिए यहाँ पर माता पिता, माता पिता, तो इसके बीच में जब विग्रह करेंगे माता और पिता, तो जिस शब्द के बीच में और, या, अथवा आए तो वो कहलाते हैं द्वंद्व समास। सीधे द्वंद्व में टिक कर लेना है। दाल रोटी, दाल और रोटी, पाप पुण्य, पाप या पुण्य, देखिए एक दूसरे के विलोम है ये, तो यहाँ पर पाप और पुण्य, अन्न जल, अन्न और जल, तो ये चीज़ आप यहाँ पर समझ चुके होंगे कि मैं क्या बताना चाहता हूँ। फल फूल, फल और फूल। अब बहुत से बच्चे क्या करेंगे कि इस चिन्ह को इसका ट्रिक मान लेते हैं कि जिसके बीच में भी ये चिन्ह आएगा वो आपका द्वंद्व समास ही कहलाता है, तो ऐसा नहीं होता। जिसमें और या अथवा प्रयोग हो या फिर जो एक दूसरे के विलोम हो वो कहलाते हैं द्वंद्व। तो इस ट्रिक से इसका कोई लेना देना नहीं है, इस बिंदु इस चिन्ह से इसका कोई लेना देना नहीं है। रुपया पैसा, रुपया और पैसा, अपना पराया, अपना और पराया। अब देखिए जो ऊपर एक्सेप्शन बताया था कि हर कोई एक दूसरे का विलोम नहीं होता, तो जैसे आप यहाँ देखोगे रुपया पैसा, ये एक दूसरे के विलोम नहीं है, लेकिन ये फिर भी द्वंद्व में आए हैं क्योंकि इसके बीच में और शब्द का इस्तेमाल हुआ है। तो और आप यहाँ पर एग्जाम्पल देखो धर्माधर्म। अब इसमें बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये धर्माधर्म क्या है, तो जाहिर सी बात है यह है धर्म या अधर्म, तो एक दूसरे के विलोम है धर्म या अधर्म। जैसे सुरासुर, सुर या असुर, शीतोष्ण। अब देखिए ये शब्द में तो सभी बच्चे फंस सकते हैं। शीतोष्ण इसका मतलब होता है शीत या उष्ण। तो इसी तरह से आप यहाँ पर और, और एग्जाम्पल भी देखोगे, जैसे शीतातप, शीत या आतप। तो इसके आपने बहुत से एग्जाम्पल खुद से भी देख लेने हैं और इसके मैं एमसीक्यूज करवा दूंगा, जिसके बाद आपको इससे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जिससे आप इससे आसानी से पता कर पाओगे कि कौन द्वंद्व है। अभी आपने फिलहाल ये तीन चीज़ें याद रखनी है। तीन चीज़ें कौन कौन सी याद रखने को मैंने कहा है। पहली बात, इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं। दूसरी बात, जो इसमें याद रखने वाली बात है, पहला तो इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं, दूसरा एक दूसरे के विलोम होते हैं, लेकिन हर बार नहीं, सदैव नहीं, बस आपने याद रखना है कि एक दूसरे के विलोम होते हैं। ऊपर से इसका विग्रह करने पर और अथवा या शब्द का प्रयोग इनके बीच में होता है, इस चीज का आपने ध्यान रखना है। तो ये कहलाते हैं द्वंद्व। अब बात करते हैं नेक्स्ट की, तो नेक्स्ट है द्विगु समास। ये काफी आसान होता है। द्विगु समास में प्रायः पूर्व पद संख्यावाचक होता है। पूर्व का मतलब जो पहला शब्द होगा वो संख्यावाची होगा, एक से सौ तक या एक से हजार तक जो भी शब्द है, जो भी अंक होते हैं उससे शुरुआत होती है। एग्जाम्पल से आपको काफी ज्यादा समझ आ जाएगा। कभी-कभी पर पद भी संख्यावाचक देखा जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर द्विगु समास में प्रयुक्त संख्या किसी समूह का बोध करवाती है, अन्य अर्थ का नहीं, जैसा कि बहुव्रीहि समास में देखा है। देखिए ये बात आपने भी यहाँ पर याद नहीं करनी, इसे आप भूल जाओ। सिर्फ आपने यहाँ पर एक चीज याद रखनी है, द्विगु समास में पहला पद संख्यावाचक होता है। द्विगु में पहला संख्यावाचक होता है और इसमें द्वितीय पद प्रधान होता है। एक चीज आपने और नोट करनी है, यहाँ पर दिया नहीं गया है, आपने यहाँ लिखना है कि द्वितीय पद प्रधान होता है। इसमें द्वितीय पद प्रधान होता है, क्योंकि क्वेश्चन हर बार ऐसा नहीं पूछा जाता कि इस शब्द में कौन सा समास है। सीधा क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि द्विगु समास में कौन सा पद प्रधान होता है, तो इसमें द्वितीय पद प्रधान होता है। एग्जाम्पल की बात करते हैं। और एक बात यहाँ पर आपने ध्यान रखनी है, इसका विग्रह करने पर समूह या समाकार शब्द प्रयुक्त होता है। अब जैसे यहाँ पर आप सीधे इसके एग्जाम्पल को ले, जैसे दो रहा, तो आप देखोगे पहला शब्द इसमें संख्यावाचक होता है दो, दो का मतलब दो, दो रहा। अब आप देखोगे पक्षद्वय, दो पक्षों का समूह, हर बार ऐसा नहीं होगा कि शब्द में ही आपको संख्यावाचक शब्द दिया जाए, विग्रह करने पर भी आपको यहाँ पर संख्यावाचक शब्द दिखाया जा सकता है। अब बात करेंगे त्रिभुज, तो यहाँ पर भी संख्यावाचक शब्द यूज हुआ है, त्रिलोक, त्रिरत्न। इस तरह से आप देखोगे भुवन, तीन भुवनों का समारोह, समाहार। जरूरी नहीं कि आपको यहाँ पर ही पहले शब्द संख्यावाचक दिया हो, इसका विग्रह करने पर भी आपने देखना है कि कहीं संख्यावाचक तो नहीं है। तो ये होता है द्विगु, पंचामृत पांच अमृतों का समाहार। अब मैं आपको बता दूं आपने यहां पर याद क्या करना है। अब ये सब आपने याद नहीं रखना। पहली चीज आपने याद रखनी, पहला पद इसमें संख्यावाचक होता है, पहला पद संख्यावाचक होता है और द्वितीय पद प्रधान होता है। बस ये आपने याद रखना है। इसमें पहला पद संख्यावाचक होता है और द्वितीय पद प्रधान होता है। अब नेक्स्ट की बात की जाए, कर्मधारय। कर्मधारय समास में एक पद विशेषण होता है तो दूसरा विशेष्य होता है। और याद रखने वाली बात इसमें भी यही है कि इसमें भी द्वितीय पद प्रधान होता है, इसमें भी द्वितीय पद प्रधान होता है। नेक्स्ट चीज इसमें याद रखने लायक है वो है इसमें कहीं कहीं उपमेय अपमान का संबंध होता है तथा विग्रह करने पर रूपी शब्द प्रयुक्त होता है। अब देखिए यहाँ पर आपने याद क्या रखना है, बस आपने एक ही चीज यहाँ पर याद रखनी है।
पहली चीज तो आपने याद ये याद रखनी है कि ये द्वितीय पद प्रधान होता है, ये तो आप याद रखोगे ही रखोगे। द्वितीय पद कर्मधारय में भी द्वितीय पद प्रधान होता है, लेकिन एक चीज यहाँ पर आप याद रखोगे कि कर्मधारय समास में एक पद विशेषण होता है। एक पद विशेषण का क्या मतलब होता है? विशेषण का मतलब होता है जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता प्रकट करे। बस आप इस चीज को याद रख लोगे तो आप आसानी से फाइंड कर पाओगे कि इसमें कर्मधारय समास है। और दूसरा पद विशेष्य होता है जिसकी विशेषता बताई गई है, लेकिन जरूरी नहीं है। कई बार क्या होता है कि पहला पद भी विशेषण होता है और दूसरा पद भी विशेषण होता है। इस चीज का आपने ध्यान रखना है। अब जो चीज मैंने आपको बताई उसे आपने याद रखना है। अब देखिए, मैंने आपको कहा था कि ये विशेषण प्रकट करता है, जो इसमें पहला पद होता है वो विशेषता प्रकट करता है। जैसे पुरुषोत्तम, पुरुष जो उत्तम हो, नीलकमल, नीला जो कमल, देखो नीला यहाँ पर विशेषता प्रकट कर रहा है। महापुरुष, महान है जो पुरुष, तो प्रथम पद यहाँ पर विशेषता प्रकट कर रहा है। घनश्याम, घन जैसा श्याम, तो यहाँ पर देखिए पहला पद आपका क्या कर रहा है, घन का मतलब होता है जो आपकी विशेषता प्रकट कर रहा है। पीताम्बर, पीत है जो अंबर, महर्षि, तो आप यहाँ देखोगे महर्षि, इसका जो पहला पद महा है वो महान है जो ऋषि, इसकी विशेषता प्रकट कर रहा है। तो इस तरह के इसके कुछ एग्जाम्पल है, ये आप देख सकते हो। बाकी जो मैंने आपको बताया कि ये विशेषता प्रकट करता है, इसका पहला पद विशेषत विशेषता प्रकट करता है। तो यहाँ पर भी आपने बस यही याद रखनी है कि इसमें द्वितीय पद प्रधान होता है और इसमें एक पद विशेषण होता है और दूसरा विशेष्य होता है। विशेषण का मतलब जो विशेषता प्रकट करता है। अब नेक्स्ट बात की जाए बहुव्रीहि समास की। अब आप सोच रहे होंगे कि बहुव्रीहि समास मैंने पहले क्यों नहीं करवाया, द्विगु और कर्मधारय के बाद ही क्यों करवा रहा हूं, क्योंकि इसमें देखिए क्या होता है कि बहुव्रीहि द्विगु और कर्मधारय के समान होता है। जैसे आपको मैं अभी इसका मीनिंग बता देता हूं, फिर धीरे जैसे ही क्वेश्चन करवाऊंगा वैसे आपको ज़्यादा अच्छी तरह से इसमें समझ आ जाएगा कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। अब पहली बात इसमें जो याद रखने की है, बहुव्रीहि समास में कोई भी पद प्रधान नहीं होता, ना तो पहला पद ना ही द्वितीय पद इसमें प्रधान होता है। और दूसरी इसमें याद रखने वाली बात क्या है कि इसमें प्रयुक्त होने इसमें प्रयुक्त पदों के सामान्य अर्थ की अपेक्षा अन्य अर्थ की प्रधानता रहती है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि बहुव्रीहि समास का शब्द जो अर्थ देता है, विग्रह करने पर इसका कुछ अलग ही अर्थ निकल कर आता है। विग्रह नहीं, इसका कुछ अलग ही अर्थ आता है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। जैसे जैसे आप यहाँ देखिए कि इसका विग्रह करने वाला है जो इसकी विशेषता, जो इसकी जिसकी आदि आते हैं, इसका विग्रह करने पर ये आते हैं। अब देखिए मैं आपको क्या बताना चाहता था कि जो मैंने आपको पहले बताया गजानंद, कि ये अपने अर्थ का अलग ही रूप देता है। देखिए यहाँ पर गजानंद, गज का है आनंद जिसका, जैसे गणेश भगवान, तो यहाँ पर गजानन, गजानन का मतलब यहाँ पर पूछा नहीं गया, यहाँ पर पूछा गया है कि बहुव्रीहि क्या होगा इसका, तो बहुव्रीहि जैसे बहुव्रीहि का मतलब ही ये होता है कि जो अपने अर्थ को छोड़कर कोई नया अर्थ, जो अपने दो पदम, प्रथम पद और द्वितीय पद का अर्थ ना देकर कोई तीसरा अर्थ दे, तो गजानन, गज का आनन है जिसका, तो गणेश। तो यहाँ पर इसका जो बहुव्रीहि होगा, जो इसका मतलब बनकर आएगा गजानन का, वो होगा गणेश। जैसे त्रिनेत्र, तो यहाँ पर इसका ये मतलब नहीं आएगा कि तीन नेत्र है जिसके, इसका मतलब यहाँ पर आएगा शिव, कि ये बात शिव के लिए कही गई है, जिसके तीन नेत्र है वो कौन है, वो शिव है। चतुर्भुज, जैसे विष्णु भगवान जी को चतुर्भुज कहते हैं, जिसकी चार भुजाएं हैं। अब आप देखोगे यहाँ पर इसके प्रथम पद और द्वितीय पद की कुछ अलग अर्थ है, लेकिन यहाँ पर तृतीय अर्थ निकल कर आ रहा है विष्णु। दशानन, दस सिर है जिसके मतलब रावण, तो ये रावण को कही गई बात है, तो मतलब ये रावण के लिए यूज किया गया है। अब बात करेंगे घनश्याम, घन जैसा है श्याम जैसे कृष्ण, तो ये कृष्ण भगवान के लिए कही गई है। अब यहाँ पर बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये पीताम्बर, ये तो आपका द्विगु समास में भी आया, कर्मधारय में भी आया और बहुव्रीहि में आया, तो ये है किसके लिए? देखिए जब आपके पास ऑप्शन में जैसे पीताम्बर पूछा गया है और उसमें पूछा गया है कि इसमें कौन सा समास है, अगर आपके पास तीनों दिए गए हैं, द्विगु भी दिया गया है, कर्मधारय भी दिया गया, दिया गया है और बहुव्रीहि भी दिया गया है, तो हमेशा प्राथमिकता अपने बहुव्रीहि को देनी है, तो हमेशा इसका आंसर बहुव्रीहि आएगा, हमेशा बहुव्रीहि ही इसका आंसर आएगा। अगर आपके पास केवल द्विगु समास और कर्मधारय समास दिया गया है तो इसका आंसर कर्मधारय समास आएगा, और अगर यहाँ पर सिर्फ द्विगु समास ही इसका ऑप्शन में आंसर दिया होता तो यहाँ पर द्विगु आता। देखिए ये मैं आपको एमसीक्यूज करवाकर ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा पाऊंगा, तो अभी आपने बस इस वीडियो को ध्यान से देखना है। अब यहाँ पर मैं बता दूं, ये तो आपको इसका मतलब पता लग चुका है कि बहुव्रीहि का मतलब क्या होता है, जिसमें प्रथम पद और द्वितीय पद कुछ अलग ही अर्थ दे तो वो होता है बहुव्रीहि समास। अब बात करते हैं अंतिम की, अंतिम नहीं ये सेकंड लास्ट होगा, तो अब बात करते हैं अव्ययी भाव समास की। अब अव्ययी भाव समास में प्रायः पहला पद प्रधान होता है, तो अव्ययी भाव में पहला पद प्रधान होता है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि अव्ययी भाव में, अव्ययी भाव में पहला पद प्रधान होता है, पहला पद पूरा, पहला पद या पूरा पद अव्ययी होता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जो शब्द लिंग वचन कारक काल के अनुसार नहीं बदलते उनमें उन्हें अव्ययी कहते हैं। तो इसमें अव्ययी शब्दों का इस्तेमाल होता है। अव्ययी शब्द वे शब्द होते हैं जो शब्द लिंग वचन कारक और काल के अनुसार जिसमें बदलाव नहीं होता। और यहाँ पर एक और बात कही गई है, यदि एक शब्द की पुनरावृत्ति हो और दोनों शब्द मिलकर अव्ययी की तरह प्रयुक्त हो तो वहां भी अव्ययी भाव समास ही होगा। अगर एक शब्द की पुनरावृत्ति हो जैसे धीरे धीरे, कभी कभी, तो ये भी आपका अव्ययी भाव समास ही कहलाएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अव्ययी शब्द कौन कौन से होते हैं। तो अव्ययी शब्द होते हैं आपके जैसे यथा, यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, यथाशीघ्र, जितना शीघ्र हो, ये काल वचन और लिंग के अनुसार इसमें बदलाव नहीं होता, उसी शब्द को कहते हैं अव्ययी शब्द। तो जिसमें भी ये यथा, अव्यय शब्द यूज होंगे वो अव्ययी भाव समास कहलाते हैं। जैसे यथा हो गया, अब जैसे यहाँ आप देखोगे तो प्रति आ गया, प्रतिदिन, प्रत्येक, प्रत्यक्ष, तो ये आपके क्या आएंगे, ये आपके अव्ययी भाव समास आ जाएंगे, जिसमें कि अव्यय शब्दों का इस्तेमाल होता है। अव्यय शब्द वे जो लिंग वचन कारक के इस्तेमाल के अनुसार अपने आप में बदलाव नहीं करते। अब बात करते हैं अंतिम की, तत्पुरुष समास। तो यहाँ आप देखोगे तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है, तो इसमें दूसरा पद प्रधान होता है। अब देखिए दूसरा पद प्रधान किन किन में रहा। मैंने कहा था कि तत्पुरुष समास से बनकर आया कर्मधारय समास, उसका भी दूसरा पद प्रधान होता है। तो कर्मधारय से बनकर आया द्विगु समास, तो इसमें भी द्वितीय पद प्रधान होता है। तो इसीलिए मैंने आपको पहले इसका वर्णन किया था कि पहले तत्पुरुष में ही कर्मधारय था और कर्मधारय के अंदर ही द्विगु समास था, जिसकी वजह से ये केवल चार रूप थे इनके, अब छह हो चुके हैं। तो ये याद करने में काफी आसानी रहती है कि द्वितीय पद प्रधान किस किस का होगा, तो वो तत्पुरुष का भी होगा, कर्मधारय का होगा और द्विगु का होगा। तो अब यहाँ पर बात करते हैं कि इसका विग्रह करने पर कर्ता व संबोधन की विभक्तियां ने, हे, ओ, अरे के अतिरिक्त भी कारक की विभक्तियां प्रयुक्त होती है। जब इसका विग्रह करते हैं तो इसमें कौन कौन सी विभक्ति चिन्ह आते हैं, तो आपको यहाँ पर तो यहाँ पर आपने ये याद रखना है कि जितने भी कारक चिन्ह हैं आपके, जैसे कर्ता ने, कर्म को, कर्ण से, ये वाले जितने भी कारक चिन्ह है, शब्दों के विग्रह करने पर अगर ये आते हैं तो बस आपने उसे तत्पुरुष समास मानना है। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे सबसे पहला है कृष्णार्पण, कृष्ण को अर्पण नेत्र, किसको, कृष्ण को। इसी तरह से आप यहाँ देखोगे सुखद, नेत्रों को सुखद। अब ये कारक चिन्ह का यहाँ पर क्या इस्तेमाल है, देखिए कर्ता ने कर्म को, तो ये दान किसको किए, किसको अर्पण किए, कृष्ण को। तो इसीलिए यहाँ पर जो भी ये कारक के विभक्ति चिन्ह आएंगे वो सभी आपके तत्पुरुष समास में सम्मिलित किए जाएंगे। जैसे कर्ण से ये भी विभक्ति चिन्ह है के द्वारा, जैसे यहाँ पर आपका ऑप्शन दिया गया है, एक एग्जाम्पल दिया गया है ईश्वर प्रदत्त, ईश्वर से प्रदत्त या फिर ईश्वर के द्वारा प्रदत्त। तो जितने भी कारक के चिन्ह अगर विग्रह करने पर आते हैं, जैसे से, के, को, ने, हे, अरे, ये सब आपके किसमें आएंगे, तत्पुरुष में आएंगे। जैसे रतन जड़, रतन जड़ित, रत्नों से जड़ित, संप्रदान तत्पुरुष के, जैसे कि के लिए अगर किसी, अगर इनके बीच में आता है, विग्रह करने पर अगर के लिए बीच में आएगा तो भी ये तत्पुरुष होंगे। जैसे हवन सामग्री, हवन के लिए सामग्री, गुरु दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, तो ये सभी आपके इसमें सम्मिलित होंगे। जैसे पृथक अपादान तत्पुरुष से पृथक, पृथक होने के संदर्भ में इसका से का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ऋण मुक्त, ऋण से मुक्त, मार्ग भ्रष्ट, मार्ग से भ्रष्ट। तो इस तरह से जो भी आपके विभक्ति चिन्ह आएंगे जो आपके कारक से संबंधित होंगे उसमें आपका तत्पुरुष समास आएगा।
तो ये सब आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं, जैसे बनवास, बन में बास, तो ये सब आपके तत्पुरुष समास आएंगे। तो ये थी आज की वीडियो। अब देखिए, अगर आपको वीडियो अभी समझ नहीं आई है, आपने वीडियो एक बार फिर से देख लेनी है और कल मैं इसके एमसीक्यूज लेकर आऊँगा, जिससे आपको हंड्रेड परसेंट ये समझ आ जाएगा जो हमने आज किया है। क्योंकि हिंदी ऐस, ऐसा विषय है जो एक दिन में समझ तो नहीं आएगा, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपको समझ आ जाएगा। और इसकी गारंटी मैं लेता हूं कि एमसीक्यूज देखने के बाद आपको फिफ्टी परसेंट या फिर सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट समझ आ ही जाएगा, क्योंकि जो आपका टॉपिक होता है समास में वो इतना ही होता है। और एमसीक्यूज से हम आपको यहाँ पर और भी अच्छी तरह से समझाएंगे, जिससे आपके जो डाउट रहे होंगे वो आपके कल क्लियर हो जाएंगे। तो अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो आपने इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।